अवश्य ही, वास्तु शास्त्र आपके घर में सकारात्म कूर्जा लाने और सुख समृद्धी बढ़ाने में मदद कर सकता है। यहां हिंदी में कुछ आसान वास्तु टिप्स दिये गए हैं। दिशाए, ईशान, उत्तर पूर्व, ये सबसे शुब माना जाता है। इसक्षेत्र में पूजा का कमरा, वाटर स्टैंड या तुलसी का पौधा रखें। उत्तर, सकारात्म कूर्जा के लिए उत्तर दिशा में अध्ययन का कमरा या मंदिर रखें। दक्षिम पूर्व, धन के देवता, कुबेर की दिशा मानी जाती है। इसक्षेत्र में तिजोरी या जैड पौधा रखें। दक्षिम, भारी वस्तुएं जैसे अलमारी दक्षिम दिशा में रखी जा सकती है। पश्चिम, बच्चों का कमरा पश्चिम दिशा में रखने से उनका मन पढ़ाई में लगेगा। अन्य टिप्स, प्रवेश द्वार, मुख्य द्वार पर हमेशा स्वच रखें और जूते बाहर ही निकाले। सोने की दिशा, सेर दक्षिम या पूर्व दिशा की ओर करके सोए। रसोई, रसोई घर को इशान कोन में रखने का प्रयास करें और गैस को आगनेय कोन, दक्षिम पूर्व में रखें। पौधे, घर में तुलसी, मनी प्लांट और लकी बैंबू जैसे सकारात्मक पौधे लगाएं। ध्यान दे, वास्तु सिर्फ दिशाओं के बारे में नहीं है, वलकी सकारात्मक उर्जा के प्रवाह को बढ़ाना है। इन सुझावों को अपनाने के साथ साथ, अपने घर को हमेशा साफ और सुव्यवस्थित रखें। अगर आप अपने घर के लिए और वास्तु उपाय जानना चाहते हैं तो किसी वास्तु विशेशगे से सलाह ले।